Hello everyone, welcome back Kargawal Misty online portal. तो चलिए शुरू करते हैं आज की सीरीज नंबर 13 को और जानेंगे si bharti 2016 की जो चल रही है rpsc के द्वारा, उसके इंटरव्यूज में पूछे गए सभी इन क्वेश्चंस को जो यहाँ पे सिचुएशनल और फैक्चुअल क्वेश्चंस यहाँ से कैंडिडेट से पूछे जा रहे हैं। ये मेरे द्वारा वहाँ जाके कलेक्ट किए गए सभी क्वेश्चंस हैं, इसमें किसी प्रकार का फैक्ट क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। मैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की यहाँ बात कर रहा हूँ जो मेंबर के द्वारा पूछा जाता है कैंडिडेट से। सामने से आ रही तेजी से ट्रेन के सामने अगर पांच व्यक्ति अचानक से आ जाएं और आपका उसी समय उनके ऊपर ध्यान चला जाए तो आप सबसे पहले कैसा कदम यानी कौन सा कदम यहाँ पे उठाना उचित समझेंगे। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया गया है, सर सबसे पहले तो मैं जो भी लाल वस्त्र मेरे पास में होगा या फिर लाल वस्त्र जो है वो ट्रेन चालक को सबसे पहले मैं दिखाऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे माना जाता है कि अनेक अपराधों में पुलिस की ही मिली भगत यहाँ पे देखने को मिलती है। क्या आपकी इसके बारे में राय है, आप इसके बारे में किस प्रकार से सोचती हैं? यहाँ पे अगर बात करें तो कैंडिडेट के द्वारा पूछ दिया जाता है कि सर मैं नहीं मानता कि ऐसा आ, होता है, और अगर होता भी होगा तो ये सब एक विशेष व्यक्ति यानी एक व्यक्ति विशेष से ही होता है जो कि अपन सभी को दोषी नहीं ठहरा सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो अगर आप किसी गांव के पटवारी हैं और वहां के गांव के पास में एक पशु मरा हुआ है और थाना प्रभारी को शव उठाने से यहाँ पे इनकार किया जा रहा है और इसके लिए वहाँ के लोकल लोग जो हैं वो धरना प्रदर्शन और लगातार यहाँ पे जो प्रदर्शन कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो आप वहाँ जाके किस प्रकार इस मामले को सुलझाएंगे अपने लेवल पे? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सिचुएशनल क्वेश्चन, आप उसका क्वेश्चन देने की बिल्कुल ट्राई करें। तो यहाँ पे मेरे द्वारा जो बनाया गया आंसर है वो ये है कि सर मैं वहाँ सबसे पहले वहाँ के जन जो जनता प्रतिनिधि है, जो सरपंच साहब वहाँ पे होते हैं, उनसे गुजारिश करूँगा कि वो आक्रोशित भीड़ को समझाए और प्रशासन का भी यहाँ पे ध्यान में रखते हुए उनका साथ भी दें। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे मेंबर से पूछा जाता है कैंडिडेट से, आप थानेदार क्यों बनना चाहते हैं? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया दिया जाता है, सर मेरा बचपन से ही एक सपना था जो कि मैं राजस्थान पुलिस में जाके राजस्थान पुलिस प्रशासन में रहकर एक जनता की सेवाओं का निपटारा कर सकूं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो वह तो आप पटवारी में रह के भी कर सकते हैं, यानी ये ऑलरेडी सिलेक्टेड थे पटवारी इसके लिए। कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर जी हाँ सर मैं बिल्कुल इसमें रह के भी कर रहा हूँ और कर भी सकता हूँ, लेकिन समय के अनुसार मेरी और मेरी योग्यता के अनुसार, मेरी क्वालिफिकेशन के अनुसार यह नौकरी मेरे लिए इस समय उचित होगी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग भी इसको लर्न कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो पुलिस कांस्टेबल के बारे में आपकी क्या राय है, यानी पुलिस कांस्टेबल जो होते हैं, जो पुलिस वाले अपन कहते हैं, उनके बारे में आपकी किस प्रकार से आप समझते हैं उनको? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा आंसर दिया जाता है, सर पुलिस कांस्टेबल जो है उसके पास में निर्णय लेने का अधिकार यहाँ पे नहीं होता, उसके अगर बात करें निर्णय का तो एक उच्च अधिकारी जो होता है उसके पास में ही निर्णय होता है, वो तो अपनी एक ड्यूटी को निभा रहा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो आपके स्क्रीन पे आ चुका है, हाल ही में महिलाओं पर अनेक प्रकार के अपराध हो रहे हैं जो कि आप लोग देख भी रहे होंगे। आप किस प्रकार से इनको कम करेंगे डिपार्टमेंट में जाकर? कैंडिडेट के द्वारा यह आंसर दिया जाता है, सर महिलाओं के लिए सुरक्षा के लिहाज से हल्की फुल्की उनको रक्षात्मक ट्रेनिंग देंगे, यानी जूड़े कराटे उनको सिखाएंगे। उसके बाद में उनकी समस्याओं का जल्द निपटारण करने के लिए एक महिला अधिकारी का भी यहाँ पे चयन करेंगे, यानी उन सभी समस्याओं का निस्तारण के लिए जो महिलाओं के साथ में अपराध के रूप में देखी जाती हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो आपके क्षेत्र में लौंग का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है, ये लौंग क्या होती है? तो मैं आपको बता दूं ये कैंडिडेट बीकानेर साइड के से बिलोंग करते थे, जो कि यहाँ से इनसे क्वेश्चन पूछा गया। सर लौंग खेजड़ी के पेड़ पे लगने वाला जो पत्तियों के रूप में होता है, जो पत्ती भी आप कह सकते हो खेजड़ी की। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, खेजड़ी के पेड़ के नीचे धान काफ़ी अच्छा होता है, इसका मुख्य कारण आपके हिसाब से क्या हो सकता है? ये तो आपको भी पता है कि खेजड़ी के नीचे काफ़ी अच्छा फसल यहाँ पे देखने को मिलती है। तो इसका मुख्य कारण की अगर मैं बात करूं तो इसका मुख्य कारण उर्वरक क्षमता और वहाँ की जो ज़मीन जो है वो उपजाऊ यहाँ पे बनी रहती है, और उसके अंदर जो कंटेंट होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये जो कंटेंट होते हैं ये भी यहाँ पे प्रचुर मात्रा में उसको मिल पाते हैं फसल को, इसीलिए वो अच्छी यहाँ पे फसल होती है। नेक्स्ट अगर बात करें तो ब्रजेश यादव कौन है? हाल ही में एथलीट्स से संबंधित ये क्वेश्चन पूछा गया था जो, जो कि कैंडिडेट का हॉबीज के रूप में था। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, राजस्थान पुलिस के एक कांस्टेबल थे जिनके द्वारा अभी हाल ही में सिल्वर मेडल जीता गया है ओपन बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो कि थाईलैंड में यहाँ पे चल रही थी। तो काफ़ी करंट का न्यूज़ था, एथलीट से संबंधित ये जो कैंडिडेट है वो इंटरेस्ट रखते हैं, हॉबी है उनकी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो आप राजस्थान पुलिस के किस पद पर यहाँ पे फिलहाल एट प्रेजेंट जो तैनात हैं? कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है मेंबर को, सर मैं फिलहाल यहाँ पे ऑपरेटर पुलिस पद के ऊपर यहाँ पे कार्यरत हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ मेंबर से किया जाता है, मेंबर कर रहे हैं कैंडिडेट से, पुलिस का मुख्य कार्य आपके हिसाब से क्या होना चाहिए और उसको किस प्रकार से यहाँ पे बखूबी से यहाँ पे पुलिस निभाने में सक्षम है। नेक्स्ट इसी का अगर आंसर की बात करें तो कानून को ध्यान में रखते हुए सभी को सुरक्षा प्रदान करना और समय को देखते हुए सभी के साथ में समय बल पे यहाँ पे समस्याओं का निस्तारण भी करना इनका एक बड़ा फर्ज यहाँ पे है राजस्थान पुलिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मेन स्क्रीन पे यहाँ पे आ चुका है, राजस्थान की मुख्य आकृति किस प्रकार की है? यानी जो राजस्थान आप लोग देखते हो आपके स्टेट को, उसकी स्ट्रक्चर कैसी है, आकृति कैसी है। मैं आपको बता दूं काफी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग इसको जानते ही होंगे। इसकी आकृति की अगर बात करें राजस्थान की तो विष, इसका विषम कोण चतुर्भुज की आकृति जैसा है, ये थोड़ा मिस्टेक हो गया। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे राजस्थान में शेम का संबंध किससे है और ये मुख्यतः कहाँ पे ये की जाती है? मैं आपको बता दूं शेम का संबंध जो है पानी के जल भराव से है। अगर इसके बारे में थोड़ी और चर्चा करें तो यह पानी को सोख लेता है, एक मेथड है, एक पानी को सोख लेता है जिससे भूमि के अंदर का जो दलदली और लवण को भी ये सोख लेता है।
जिससे वो धरती जो है धीरे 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 बंजर हो जाती है और इसके इलाज के लिए जिप्सम का यहाँ पे उपयोग लिया जाता है। तो ये जैसलमेर साइड में काफ़ी देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो अगर आपको किसी महिला अपराधी को पकड़ने के लिए किसी गांव में जाना पड़े, वहां के लोग आप पर हमला बोल दे, तो आप गांव के व्यक्तियों को किस प्रकार से अपने लेवल पे समझाने की यहाँ पे कोशिश करेंगे? कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर मेरे द्वारा यहाँ पे सबसे पहले तो मैं ऐसे अपराधों के लिए एक महिला कांस्टेबल को ले जाने की यहाँ पे कोशिश करूँगा और उसके बाद में वहाँ जाके सबसे पहले लोगों को समझाऊंगा और मुख्य कारण का यहाँ पे पता करूँगा और उसके हिसाब से ही आगे की जो प्रक्रिया है, इन्वेस्टिगेशन जांच प्रणाली जो है वो यहाँ पे शुरू करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन, काफ़ी विद्यार्थी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक्टिव रहते हैं, क्या आप भी इन चीज़ों को यूज़ करते हैं? काफ़ी अच्छा है, सोशली ये चीज़ पूछी गई है तो आपको अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे शेयर करनी है मेंबर से। कैंडिडेट के द्वारा कहा जाता है जी हाँ सर, मैं बिल्कुल सोशल मीडिया से अपडेट हूँ। नेक्स्ट न्यूज़ की अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो कैंडिडेट धौलपुर से बिलोंग यहाँ पे करते हैं। पूछा जाता है धौलपुर का डांग क्षेत्र क्यों प्रसिद्ध है? कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर यहाँ पे दिया जाता है, सर चंबल बेसिन्स के जो उबड़ खाबड़ एरिया जो है या फिर चंबल के बीहड़ वाला जो क्षेत्र है जिसकी जहाँ पे भूमि भूमि है उसको यहाँ पे डांग क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये कैंडिडेट ने बीटेक कर रखी है सिविल इंजीनियरिंग से, तो इनसे पूछा जाता है न्यूटन नियम क्या होता है। मैं आपको बता दूं न्यूटन्स का नियम जो था वो एक्शन और रिएक्शंस का था, या फिर जब तक किसी वस्तु पर आप बाह्य बल नहीं लगा देते तब तक वो स्टेशनरी कंडीशन से नहीं हटेगी, यानी तब तक वो स्टेशनरी कंडीशन रहेगी, और जब आप इस पर एक्सटर्नली फोर्स लगा दोगे, बाह्य बल लगा दोगे तो वो चलना प्रारंभ यहाँ पे कर देगी। तो आप इसको गति का नियम भी कह सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो अगर आपके सामने कोई व्यक्ति यातायात के नियम का उल्लंघन करता है, आप किस प्रकार से उसके साथ पेश आएंगे, यानी आप किस प्रकार से यहाँ पे उसका यहाँ पे निस्तारण करेंगे। कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर कानून को ध्यान में रखते हुए उसके उस उसके साथ मैं उस किए गए अपराध का जुर्माना यहाँ पे वसूल करूँगा और एक कानूनी कार्रवाई भी यहाँ पे सख्त तरीके से यहाँ पे करूँगा। नेक्स्ट अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चंस की, तो सरकारी दफ्तरों में सामान्यतः देखा जाता है कि यहाँ पे जो भी अपने पास में कार्य जो होते हैं वो सही समय पे निपटाए नहीं जाते, यानी सरकारी दफ्तरों में काम समय पर ना होना एक मुख्य चुनौती यहाँ पे है। आप इसके अकॉर्डिंग क्या समझते हैं? मैं आपको बता दूं इसका आंसर की अगर मैं मेरे लेवल पे बताऊं तो आपको सुविधाओं का यहाँ पे ना होना या सुविधाओं का कम होना और एक नवाचार का यहाँ पे प्रवेश ना होना, नवाचार भी इनमें नहीं लाया गया, तो उसके अकॉर्डिंग इनकी जो प्रोसेस होता है काफ़ी लेट होता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो अर्थशास्त्र में यहाँ पे एफएसएल का संबंध किससे है, तो मैं आपको बता दूं एफएसएल जो इकोनॉमिक्स में बोला जाता है most ofly fixed spread loan होता है, जो कि यहाँ पे इकोनॉमिक स्टूडेंट से पूछा गया था क्वेश्चन कल। नेक्स्ट अगर बात करें तो इकोनॉमिक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे एसएलआर का महत्व यहाँ पे क्या है और ये किस प्रकार से यहाँ पे इकोनॉमिक्स में अपना यूज कर यूज होता है इसका।
मैं आपको बता दूं ये स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियोज का पूरा नाम होता है, इसके बारे में थोड़ा आप लोग ही इंफॉर्मेशन कलेक्ट कीजिएगा, मुझे इतना ही इसमें नॉलेज है। नेक्स्ट अगर बात करें तो साइबर क्राइम्स के कोई एग्जांपल्स आप लोग बताइए। साइबर क्राइम्स क्राइम्स की अगर मैं आपके सामने बात करूँ तो कुछ इस प्रकार से हैं। साइबर टेररिज्म जो होता है वो भी साइबर क्राइम्स का एक पार्ट है। कंप्यूटर को हैकिंग करना ये भी एक साइबर क्राइम्स का एक पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो जो लड़कियां और महिलाएं वेश्यावृत्ति का काम यहाँ पे करती है और यह किसी गैंग के द्वारा चलाया जाता है, तो वहाँ पे आप लोग किस प्रकार से अपना यहाँ पे कार्य करेंगे, किस प्रकार से उनको यहाँ पे समझाने की कोशिश करेंगे उस गैंग को। मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चंस आप अपने लेवल पे दीजिएगा, सॉरी ना बोलिएगा मेंबर से। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से यहाँ पे समय रहते हुए मैं उनको, महिलाओं को और लड़कियों को समझाने की कोशिश करूँगा। अगर वो समय पर नहीं समझती हैं तो मैं एक सख्त कानून के साथ में कानून के नियमानुसार उनको सजा दिलवाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ताकि ऐसा कार्य और बाकी कैंडिडेट, बाकी लड़कियां और वोमेन ना कर सके। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो कोरोना 19 एक देश से दूसरे देश में फैल रहा है, आप इसको किस प्रकार से कहना चाहेंगे, यानी एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कोरोना कोविड 19 का फैलना क्या कहलाता है। मैं आपको बता दूं इसका right answer virus transmission country है, जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में वायरस का ट्रांसमिशन हो रहा है। नेक्स्ट अगर बात करें तो साइबर बुलिंग्स यहाँ पे क्या है, साइबर क्राइम से ये रिलेटेड है जो कैंडिडेट से पूछा जा रहा है, जो कैंडिडेट ऑलरेडी यहाँ पे राजस्थान पुलिस में सिलेक्टेड है। तो यहाँ पे उनके द्वारा कहा, कहा जाता है सर कम्युनिकेशंस के द्वारा जो कंप्यूटर को हैंग करने की प्रणाली जो है उसको यहाँ पे साइबर बुलिंग यहाँ पे कहते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट अगर बात करें तो पुलिस विभाग में आईजीपी का पूरा नाम क्या होता है, यानी एक पुलिस विभाग में एक आईजीपी एक पोस्ट होती है, उसका पूरा नाम क्या होता है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं उसका पूरा नाम इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होती है, जो यहाँ पे डीआईजी से शायद ये बड़ी होती है, I think, मुझे नॉलेज नहीं है। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे आप फेसबुक चलाते हैं क्या, कैंडिडेट से पूछा जाता है मेंबर के द्वारा। तो यहाँ पे कैंडिडेट ने बोला कि आ, आ तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसका आंसर दीजिएगा। हो सकता है आप फेसबुक ना चलाते हो, ट्विटर चलाते हो, तो आप अपने अकॉर्डिंग ये आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपको यहाँ पे करके जाने हैं, मेरा कहने का मतलब ये है। नेक्स्ट अगर बात करें तो आप स्पोर्ट्स को अपने विभाग में किस प्रकार से यहाँ पे उपयोग में लेंगे, क्योंकि कैंडिडेट स्पोर्ट्स से रिलेट करते थे तो उनसे ये पूछा गया क्वेश्चन। मैं आपको बता दूं कैंडिडेट के द्वारा कहा गया क्वेश्चन, विभाग के द्वारा आयोजित की, की जाने वाले विभिन्न प्रकार के टूर्नामेंट्स, चैंपियनशिप्स में मैं अपना कंट्रीब्यूशन दूंगा ताकि एक डिपार्टमेंट का नाम भी यहाँ पे स्पोर्ट्स के रूप में जाना जाए। नेक्स्ट अगर बात करें तो राजस्थान पुलिस की कार्यप्रणाली पर अक्सर विवाद यहाँ पे उठता रहता है, आपकी इसके बारे में क्या राय है? यानी काफ़ी बार आप लोग देखते हो राजस्थान पुलिस को यहाँ पे बड़ा ही एक गलत तरीके से यहाँ पे पेश किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं सर, ये ऐसा एक व्यक्ति विशेष से हो सकता है, बाकी सभी को आप लोग दोषी नहीं ठहरा सकते। हो सकता है कुछ लोगों के कारण में ऐसा हो रहा हो, लेकिन मेरा मेरे नज़र में ऐसा नहीं है। नेक्स्ट अगर बात करें तो जो आपके मोस्ट ऑफली जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, टेंथ का क्लास आपका कहाँ से किया, ट्वेल्थ कहाँ से किया, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, आपकी हॉबीज़ क्या हैं, आपके आइडल पर्सन्स क्या हैं, तो ये क्वेश्चन जो है ये नॉर्मली क्वेश्चन है जो आपको एटलीस्ट सभी में करके जाने हैं, सभी इंटरव्यूज में पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो राजस्थान पुलिस के द्वारा यहाँ पे हाल ही में लॉन्च किए गए एक नया ऐप जो है उसका नाम बताओ। मैं आपको बता दूं उसका नया नाम राजकोप है, जो अदर स्टेट से अदर स्टेट में जाने के लिए परमिशन लेनी होती थी कोविड नाइन्टीन के तहत, उसके बाद में यहाँ पे राज्य सरकार के द्वारा परमिशन अलॉट होती थी इस ऐप्स के द्वारा। नेक्स्ट अगर बात करें तो आत्मविश्वास, पुलिस में इंटरेस्ट, डिसीजंस पावर, धीरज, अपना सर्विस का एक्सपीरियंस और अभी तक जो आपने किया उसके बारे में आपको डिटेल एनालिसिस आपको आना चाहिए। सभी इंटरव्यूज में ऐसे क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं, इतने मैंने इंटरव्यूज यहाँ पे ले लिए हैं कैंडिडेट से, सभी से कॉमन क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो आपकी शुरुआत यहाँ से कैसी होगी, रेस्ट ग्रेजुएशन विषय में इंटरेस्ट कैसा है, विषय परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है, आपको बोर्ड के प्रति ईमानदार रहना है, बोर्ड परिसर में आपकी प्रतिक्रिया कैसी है, ड्रेस, फेशियल कॉन्टैक्ट, एक्सप्रेशंस जो यूज़ कर रहे हो, लैंग्वेज उसका यहाँ पे सही से यूज़ करना, जैसे आपने हिंदी, इंग्लिश जो भी आपकी इजी के अकॉर्डिंग यूज़ करना चाहते हो, एक प्रॉपर लैंग्वेज में आपका होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए जुगाड़ू लैंग्वेज। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे यहाँ पे आ चुका है। राजस्थान में अकबर का दरबार सबसे पहले कहाँ लगाया गया था राजस्थान में? अच्छा क्वेश्चन है, एटलीस्ट आपको आता ही होगा। तो मैं आपको बता दूं नागौर में ये 1570 में लगाया गया था राजस्थान में। तो ये अपने पास में आज की सीरीज थी, मैं आशा करता हूं आपको वीडियो काफ़ी अच्छा भी लगा होगा। तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें इस वीडियोज़ को। मैं आपको बता दूं ये सभी क्वेश्चन जो है मैं मेंबर्स वहाँ पर्सनली जाके कैंडिडेट से कलेक्ट करता हूँ, उसके बाद में ही मैं टाइप करता हूँ। काफ़ी क्वेश्चंस कल और आज शिफ्ट के पेंडिंग है जो अपन रेगुलर सीरीज को चलाते हुए कंप्लीट करेंगे सभी क्वेश्चंस को, एक भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे नहीं छोड़ने वाला। तो आप लोग बने रहिए यूं ही चैनल्स को और प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि मुझे भी इसका सहयोग आपका मिलता रहे। थैंक यू, धन्यवाद।